अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Kanwal kitchen. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। जैसे कि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है और हम कुछ ठंडा कुछ मज़ेदार सा खाना पसंद करते हैं, तो मैं आज इसी हवाले से बना रही हूँ tutti frutti ice cream. तो आप इसको घर पे बनाएं, बहुत ही आसान recipe है और बहुत कम ingredients में बहुत ज़बरदस्त सी ice cream घर पे बन के तैयार हो जाती है। तो मैं आपको बताती हूँ इसको बनाने में किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ मेरे पास है व्हिपिंग क्रीम दो सौ ग्राम, tutti frutti, ये आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर, कम कर सकते हैं। ये मेरे पास आधा कप है। Red food colour half teaspoon, vanilla essence half teaspoon और कंडेंस मिल्क ये भी हाफ कप है। तो बस इतनी सी चीज़ों में हम बहुत मज़ेदार सी ice cream बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें क्रीम को व्हिप करना है। याद रहे कि क्रीम हमारी बिल्कुल ठंडी चिल्ड होनी चाहिए, तभी आपकी बहुत अच्छी सी ये व्हिप्ड होगी। तो देखें कितनी अच्छी तरीके से ये क्रीम व्हिप्ड हो गई है। तो अब इसमें मैं ये कंडेंस मिल्क डाल दूंगी, लेकिन साथ एक साथ नहीं डालूंगी, थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी और इसको बीट करते जाऊंगी। और अब इसमें मैं half teaspoon vanilla essence और इसको अच्छे तरीके से मिला लूँगी डाल के। और अब इसमें मैं रेड फूड कलर डाल देती हूँ और इसको अच्छी तरीके से अब बीट कर लूँगी ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो गई हैं। तो अब ये हमारी ice cream तैयार है। तो अब इसमें हम शामिल करते हैं tutti frutti. उसके बाद इसको हम फ्रीज़ कर देंगे। और अब इसमें मैं ये शामिल कर देती हूँ tutti frutti और इसको स्पैचुला की मदद से मिला दूँगी।
अब ice cream को मैं किसी कंटेनर में डाल दूँगी। अब इसके ऊपर मैं थोड़ी सी tutti frutti डाल देती हूँ और इसको अब जो है मैं ओवरनाइट फ्रीज़र में रख दूँगी ताकि ये बहुत अच्छी तरीके से जम जाए। लेकिन उससे पहले मैं इसको रैप कर दूँगी। बस अब इसको मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। तो देखें, फ्रीज़र में रख दी थी ओवरनाइट के लिए, तो अब खोल के देखते हैं कि इसका क्या रिज़ल्ट है। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त लग रही है। तो जल्दी से इसको मैं सर्व करती हूँ। ये देखें कितनी स्मूथ हो रही है और बहुत ज़बरदस्त सी बनी है ये। तो देखें कितनी मज़ेदार सी ice cream और कितने आसान recipe, और घर में तैयार करना कितना आसान है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरी recipe आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ सके। इंशाअल्लाह नई वीडियो के साथ बड़ी मज़ेदार सी recipe के साथ हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।